तो हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप अपने MacBook के अंदर किसी भी एप्लीकेशन को डिलीट किस तरह से कर पाओगे। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे बहुत सारी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाती हैं। इनको अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो वो किस तरह से आप कर पाओगे, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिएगा। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो ईजी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ, इसके लिए आपको चले जाना है यहाँ पर जो फाइंडर का ऑप्शन मिल जाता है, आपने कर देना है यहाँ पर क्लिक। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको थर्ड नंबर पर एप्लीकेशंस का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको सभी के सभी जितने भी एप्लीकेशंस हैं वो देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जो भी अभी आप डिलीट करना चाहते हो सिंपली से आप यहाँ पर क्लिक करोगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको थ्री डॉट मिल जाएंगे, ये वाले ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मूव टू बिन, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। तो पासवर्ड मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी से एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद दोस्तों ओके पर क्लिक करेंगे। देन दे ये, ये देखिए अभी डिलीट हो चुके हैं, ठीक है। लेकिन परमानेंट डिलीट करने के लिए आपको आना है यहाँ पर बिन के अंदर। बिन के अंदर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके आप इसे डिलीट इमीडिएटली पर क्लिक करो एंड डिलीट कर दो। तो इस तरह से आपको फिर से पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड डालने के बाद ये जो है पूरी तरह से डिलीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।